प्यारे बच्चों नमस्कार, कैसे हैं आप? उम्मीद करते हैं आप बेटर होंगे, आपकी पढ़ाई लिखाई पूरे जोश उमंग के साथ चल रही होगी। हम देख रहे हैं सामान्य विज्ञान यानी कि भौतिकी का, है ना, क्यूज नंबर तीन, जिसमें नया चैप्टर आज शुरू हो रहा है, बल, कार्य, शक्ति और ऊर्जा, है ना। तो बिना समय गवाए हुए सीधे बढ़ते हैं क्वेश्चन पर, लेकिन ध्यान रहे अंत तक जरूर बने रहेगा। स्टार्टिंग में क्वेश्चन कुछ आसान है, लेकिन लास्ट में हम सिर्फ आंकिकी लिए हैं, बहुत मजेदार क्वेश्चन है दोस्त। चलिए, ये है आपका क्वेश्चन नंबर वन। कहता है निम्नलिखित युग्मों में किन भौतिक राशियों की समान विमाएं सूत्र नहीं है? समान विमाएं सूत्र नहीं है। तो ध्यान देना, भार और बल का तो बिल्कुल समान बीमा होता है दोनों का, कार्य और ऊर्जा का भी समान ही बीमा होता है, आवेग और संवेग का भी समान ही होता है, नहीं, और बल और दाब का समान नहीं होता है। बल का बीमा सबको पता है, बल का बीमा क्या होता है, एम एल टी के पावर माइनस टू होता है, जबकि दाब का बीमा, दाब का बीमा एम एल के पावर माइनस वन टी के पावर माइनस टू होता है, नहीं। अतः बल और दाब का बीमा एक समान नहीं होता है, सब जानते होंगे इसको। क्वेश्चन नंबर दो कहता है दो वेक्टर, वेक्टर के यानी सदिश के बारे में कह रहा है, दो सदिश जिनका मान अलग है। कहता है दो गो सदिश है जिसका मान अलग है, क्या होगा, उनकी दिशा अलग होगी, उनकी परिणामी शून्य होगा, उनकी परिणामी शून्य नहीं हो सकता बिल्कुल, है ना। अगर दो सदिश अलग हो जिसका मान अलग अलग है तो उसका परिणामी शून्य कभी नहीं होता दोस्त। क्वेश्चन नंबर तीन की ओर कदम बढ़ाते हैं। कहता है निम्नलिखित में कौन सी वेक्टर यानी कि सदिश राशि है, बताना है चारों राशि में से कौन सा राशि जो है सदिश है। बल है, चाल है, ऊर्जा है, तापमान है। तो चाल, ऊर्जा, तापमान तीनों अदिश है, यानी कि बल कौन राशि है, सदिश राशि है। बल कौन राशि है, सदिश राशि है। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर चार की ओर। सदिश राशि है, चलो फिर वही क्वेश्चन है, है ना। सदिश राशि बताओ कौन होगा, दाब होगा, कोणीय संवेग होगा, धारा होगा या शक्ति होगा। तो सदिश राशि तो कोणीय संवेग होगा, नहीं, कौन होगा, कोणीय संवेग होगा। क्वेश्चन नंबर पांच की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर पांच ये रहा, निम्नलिखित में से कौन एक सदिश राशि नहीं है। देखते के साथ पता चल रहा है दोस्त की द्रव्यमान, द्रव्यमान में सिर्फ परिमाण होता है, दिशा नहीं होता। यह एक अदिश राशि है। क्या है ये, अदिश राशि। तो हमसे कहा कि कौन सदिश राशि नहीं है, तो उत्तर आपका द्रव्यमान हो जाएगा। जबकि याद रखिएगा वेग, संवेग, कोणीय वेग, ये सब सदिश राशि है। बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर छह में। छह नंबर का यहाँ पे क्वेश्चन कहता है किसी सदिश परिमाण कभी नहीं हो सकता, माने सदिश राशि का जो परिमाण है वो कभी नहीं हो सकता। क्या शून्य हो सकता है, इकाई, ऋणात्मक, धनात्मक। तो परिमाण कभी भी ऋणात्मक नहीं होती है दोस्त, सदिश राशि का, वेक्टर का, याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सात का, अदिश राशि कौन है, जल्दी बताओ दोस्त, अदिश राशि कौन है, है ना। अदिश राशि बिल्कुल क्लियर पता चल रहा है कि ऊर्जा एक अदिश राशि है, संवेग सदिश है, बल आघूर्ण सदिश है, नहीं। आगे बढ़िए क्वेश्चन नंबर आठ में।
अदिश एक प्रमात्रा है जिसमें परिमाण होता है लेकिन क्या नहीं होता है, दिशा नहीं होता, है ना। अब परिमाण दिशा दोनों किसमें होता है, सदिश में। अदिश में सिर्फ परिमाण होता है, दिशा नहीं होती है दोस्त। क्वेश्चन नंबर नौ, नौ नंबर का क्वेश्चन जल्दी बताइए क्या होगा इसका आंसर। नाइन नंबर का क्वेश्चन का आंसर क्या होगा? पृथ्वी वायुमंडल को किस प्रकार पकड़े रहती है? अरे भाई गुरुत्वाकर्षण से पकड़े रहती है, सब लोग जानते हैं नहीं। आगे देखो यहाँ पे क्वेश्चन नंबर दस है ना, अब आएगा मजा आगे का क्वेश्चन में। कार के स्टीयरिंग में शामिल है, क्या शामिल है? एक एकल बल, दो बल जो एक ही दिशा में कार्य करते हैं, दो बल जो अलग अलग रेखाओं पर तथा विपरीत दिशाओं में कार्य करते हैं, बलों का एक युग्म जो विपरीत दिशाओं में तथा उसी रेखा पर कार्य करता है, यानी डी उत्तर आपका सही होगा। नहीं, क्वेश्चन नंबर ग्यारह, चलिए शुरुआत करते हैं अंकिकी। ये अंकिकी है। एक लड़के का भार पृथ्वी पर 600 न्यूटन है तो चंद्रमा पर कितना होगा? याद रखना चंद्रमा पर जो भार होता है ना, पृथ्वी का एक बटा छह गुना होता है, है ना, एक बटा छह गुना होता है, याद रखिएगा, है ना। तो हमसे पूछा कि चंद्रमा पर भार क्या होगा, चंद्रमा पर भार क्या होगा, तो पृथ्वी पर भार है छह न्यूटन, तो छह न्यूटन का एक बटा छठा यानी कि सौ न्यूटन होगा, है ना, सौ न्यूटन यानी कि डी ऑप्शन सही। नहीं, याद रखिएगा चंद्रमा पर जो भार होता है पृथ्वी के भार का एक बटा छठा भाग होता है, है ना। द्रव्यमान स्थिर रहता है, द्रव्यमान कभी नहीं बदलता, कहीं भी जाओ। क्वेश्चन नंबर बारह कहता है किसी वस्तु का अधिक, किसी वस्तु अधिकतम भारशील हो जाता है। वायु में अधिकतम भारशील कहाँ पे होता है? वायु में, जल में, हाइड्रोजन में, निर्वात में। तो याद रखना निर्वात में होता है। क्यों होता है? तो निर्वात में उत्क्षेपण बल न लगने के कारण, उत्क्षेपण बल न लगने के, न लगने के कारण यहाँ पे भार अधिकतम हो जाती है निर्वात में। क्वेश्चन नंबर तेरह की बात करते हैं, न्यूटन प्रति किलोग्राम किसका मात्रक है? न्यूटन प्रति किलोग्राम, अगर इसको तुम देखोगे न्यूटन बल का मात्रक है और किलोग्राम द्रव्यमान का मात्रक है, द्रव्यमान का मात्रक है। तो बल बटा द्रव्यमान कैसे होगा? तो फॉर्मूला जानता है ना, F बराबर एम ए, यानी कि बल बराबर द्रव्यमान बटा त्वरण, ठीक है, त्वरण। अब यहाँ पे द्रव्यमान को इधर फेंकोगे तो क्या हो जाएगा, बल बटा द्रव्यमान बराबर निकल के आ जाएगा त्वरण, है ना। तो कहीं ना कहीं त्वरने का मात्रक तो हुआ बल बटा बल बटा द्रव्यमान, नहीं यही तो हुआ, यानी कि आपका हो गया त्वरण का मात्रक। कौन हो गया? त्वरण का मात्रक। त्वरण का मात्रक मीटर प्रति सेकेंड स्क्वायर भी होता है, सबको पता होगा नहीं। और ऐसे भी आप निकाल लिए त्वरण का मात्रक, ऐसे भी निकाल लो, एफ बराबर एम ए। अगर ए निकालोगे तो क्या होगा, एफ बटा एम, नहीं एफ का मात्रक क्या होगा, तो कहोगे न्यूटन होगा। प्रति द्रव्यमान का मतलब क्या होगा, तो कहोगे किलोग्राम होगा, तो न्यूटन प्रति किलोग्राम किसका मात्रक हो गया, त्वरण का। क्लियर। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर चौदह, कहता है यदि पृथ्वी की त्रिज्या एक परसेंट घटा दिया जाए तो जी पर क्या प्रभाव पड़ेगा। बहुत मजेदार बढ़िया क्वेश्चन। देखो सबको याद होगा, जी बराबर होता है जी एम बटा आर स्क्वायर, त्रिज्या का स्क्वायर। नहीं, अगर जी एम को हम छोड़ दें, जी एम को अगर हम छोड़ दें तो हम लिख सकते हैं जी इन वेरीज वन बटा आर स्क्वायर. इसको देखने से आपको पता चल रहा है कि जी जो है आर का वर्ग का व्युत्क्रमानुपाती है, यानी कि आर का उल्टा कह सकते हैं आप। नहीं, इसका मतलब ये होता है कि जी जब बढ़ेगा तो आर घटेगा, आर घटेगा तो जी बढ़ेगा, आर बढ़ेगा तो जी घटेगा, यानी उल्टा होगा। तो यहाँ पे आर यानी कि त्रिज्या घट रहा है तो जी क्या होगा भैया, तो उल्टा बढ़ेगा, घटेगा उल्टा क्या होगा, बढ़ेगा। आई बात समझ में, आपका उत्तर हो जाएगा बी। क्लियर है। क्वेश्चन नंबर पंद्रह की बात करते हैं, एक दो बार इसको जरूर देखिएगा, अंत तक जरूर देखिएगा। पृथ्वी की सतह पर किसी वस्तु का भार उनतीस दशमलव चार न्यूटन है तो उसका द्रव्यमान क्या होगा। देखो फॉर्मूला तो जानते ही होंगे आप, है ना, भार दिया है ना, यहाँ पे भार दिया है तो भार बराबर होता है एम जी, भार बराबर होता है एम जी, भार दे रखा है उनतीस दशमलव चार, तो उनतीस दशमलव चार बराबर है ना जी, ये पूछ रहा है हमसे, द्रव्यमान पूछ रहा है। जी का मान सबको पता है नौ दशमलव आठ होता है, तो एम का मान निकालिएगा तो हो जाएगा उनतीस दशमलव चार बटा नौ दशमलव आठ। नहीं, अब यहाँ पे ये दशमलव तो आपका हट जाएगा, इसको काटिएगा तो लगता है ये तीन बार में कट भी जाएगा, यानी कि तीन केजी, यानी द्रव्यमान आ जाएगा तीन केजी, यानी कि बी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सोलह की ओर। नहीं समझ में आए तो दोबारा उसको देख लेने का प्रयास करिएगा, छोड़िएगा नहीं, एक भी क्वेश्चन को मत छोड़िएगा, क्योंकि सारे क्वेश्चन प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन है, अब बहुत इंपॉर्टेंट है। अंकिकी आगे डिफिकल्ट डिफिकल्ट भी मिलेगा, उबिएगा नहीं, है ना, मन दाब कर देखिएगा। एक बल दशमलव पांच किलोग्राम के पिंड में दस मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर का त्वरण उत्पन्न करता है, यानी कि ये त्वरण दे रखा है और ये द्रव्यमान दे रखा है, ये द्रव्यमान दे रखा है, तो बल का मान क्या होगा। बल यानी कि एफ आपसे पूछता है, तो एफ बराबर तो सबको पता है एम ए होता है, एम दे रखा है जीरो दशमलव पांच, त्वरण दे रखा है दस, इसको गुना करिएगा तो हो जाएगा पचास, एक अंक के बाद दशमलव नहीं, यानी कि पांच न्यूटन, बल कितना हो जाएगा पांच न्यूटन, यानी कि ये ऑप्शन आपका सही होगा। क्वेश्चन नंबर सत्रह में बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर सत्रह है ना, थोड़ा सा ये लेंदी क्वेश्चन है, इसको समझने का थोड़ा सा प्रयास करिएगा, है ना। देखिए हम समझाने का प्रयास करते हैं, है ना, उबिएगा नहीं, क्वेश्चन को छोड़िएगा नहीं, इसके आगे भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। कहता है किसी एक गेंद, एक गेंद एच ऊंचाई पर विराम की स्थिति से फर्श पर गिरता है। पहले समझो, यहाँ पे एक गेंद है, चलो मान लो कि ये गेंद ऊपर से, है ना, ये फर्श पर गिर रहा है, ये गेंद ऊपर से नीचे की ओर ऐसे गिरा, ठीक है, एच ऊंचाई से, वो भी विराम से गिर रहा है। कहां से गिर रहा है? विराम से। विराम से गिरने का मतलब हो जाएगा कि प्रारंभिक वेग इसका जीरो रहा होगा, और गिरते के साथ एच बटा चार ऊंचाई तक वापस उछल जाता है, यानी गिरने के बाद, जमीन से टकराने के बाद पुनः ये ऊपर की ओर चला जाता है, नहीं ऊपर की ओर पुनः चला जाता है ऐसे, ठीक है, इस प्रकार से। कितना ऊंचा जाता है? तो एच बटा फोर। अब यहां पे सोचने वाली बात है, अधिकतम ऊंचाई पर जा रहा है ये, तो यहां पे अंतिम वेग भी क्या हो जाएगा? जीरो हो जाएगा। यहां तक कोई दिक्कत? तो कहता है कि गेंद तथा फर्श के बीच प्रत्यास्थान गुणांक क्या होगा। ये गुणांक क्या है? एक रेशियो है दोस्त। किसका रेशियो है आपको हम बता देना चाहेंगे यहाँ पे, है ना। ये रेशियो जो है टक्कर के पश्चात, ध्यान से समझिएगा, टक्कर के पश्चात जो वेग होता है, पश्चात वेग और टक्कर के पूर्व, टक्कर के पूर्व का वेग का रेशियो होता है। ये क्या होता है? रेशियो। अगर इसको ई से निरूपित करो तो आपका हो जाएगा यहाँ पे ई बराबर यू बटा भी, ई बराबर यू बटा भी, यही आपको निकालना है, ठीक है, ई बराबर यू बटा भी। देखो उबना नहीं, उबना नहीं, यहाँ पे थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा, बहुत बारीकी से समझ में आ जाएगा। अब यहाँ पे समझिए थोड़ा सा, ज्यादा नहीं भाई। देखो अगर ये ये जो पिंड था, यहां हम दिखा रहे हैं, पहले वो क्या हुआ है, जमीन पर इस प्रकार से गिरा है। पहले वो क्या हुआ, जमीन पर गिरा है, नहीं, इस प्रकार से एच ऊंचाई से जमीन पर गिरा है। यहाँ पे यू का मान क्या था, जीरो था। जब गिरा, ये गिरा गिरा तो कौन समीकरण यहाँ पे लगेगा, तो कहोगे भी स्क्वायर बराबर यू स्क्वायर, गिरा है तो प्लस हो जाएगा टू जी एच, हाँ या ना। अब यहाँ पे थोड़ा सा ध्यान दोगे, u का मान जीरो अगर यहाँ पे पुट करोगे तो हो जाएगा v स्क्वायर बराबर जीरो प्लस टू जी, एच का मान तो एच ऊंचाई से गिर रहा है तो एच का मान तो एच ही हो जाएगा ना, क्लियर। यानी कहीं ना कहीं आ गया v स्क्वायर बराबर टू जी एच, थोड़ा सा लिखा हुआ है तो गिजबिज लग रहा होगा, ठीक है। तो गिरने की स्थिति में आपने एक इक्वेशन निकाल लिया, आप क्लियर है यहां तक पहला समीकरण। पुनः पुनः ये क्या हुआ, ऊपर की ओर उछला है, ऊपर की ओर क्या हुआ है, उछला है। कैसे उछला है इसको भी हम दिखा देते हैं, है ना। मान लो कि ऐसे था तो ऐसे चला गया, ये ऊपर की ओर गया ना इतना ऊंचाई तक, ठीक है, यानी कि इतना ऊंचाई यानी कि एच बटा फोर ऊंचाई तक ऊपर गया है ये, ठीक है। यहाँ पे यू भी का मान क्या हो जाएगा, जीरो, अंतिम में इसके ऊपर तो गया नहीं होगा, मैक्सिमम ऊंचाई तक तो चल ही गया है, तो भी का मान क्या हो जाएगा यहाँ पे, जीरो हो जाएगा। यहाँ पे चूंकि ये ऊपर की ओर जा रहा है तो आपका इक्वेशन हो जाएगा भी स्क्वायर बराबर U square minus two G H. देखिए उबिएगा नहीं, हमें डर लग रहा है बार बार कि आप कहीं ना कहीं उबने लगिएगा। अब यहाँ पे भी का मान जीरो लोगे, ये भी का मान जीरो लोगे तो जीरो बराबर हो जाएगा U square minus two G, और एच का मान यहाँ पे लेना होगा, एच बटा फोर तक गया है तो एच बटा क्या लेना होगा, फोर।
ये दो दूनी चार तो आपका कट जाएगा, इसको हल करिएगा तो ये आ जाएगा यू स्क्वायर बराबर जी बटा टू आ जाएगा, नहीं जी बटा क्या आ जाएगा, टू आ जाएगा। गौर से यहाँ पर देखो जी बटा टू आ जाएगा। ये हो गया समीकरण दो। हमें तो निकालना है ई, यानी कि प्रत्यानक गुणांक निकालना है, जो क्या होता है यू बटा भी होता है, यू बटा भी होता है, यू बटा भी। तो चलो यू बटा भी निकालने का प्रयास करते हैं। तो दो में एक से भागा दे देते हैं, है ना, दो भागा एक कर देते हैं, अपने आप निकल जाएगा। तो हो जाएगा यू स्क्वायर बटा भी स्क्वायर बराबर, तो यू स्क्वायर का मान जी बटा टू लोगे, एच कहाँ छोड़ दिए, सॉरी एच भी है ना यहाँ पे, जी एच बटा टू लोगे, जी एच बटा टू लोगे। अब भी स्क्वायर का मान ये समीकरण एक से टू जी एच लोगे, कितना लोगे, टू जी एच लोगे। अब यहाँ पे जी एच से जी एच कट जाएगा तो आपको आ जाएगा यू स्क्वायर बटा भी स्क्वायर बराबर एक बटा चार, यानी यू बटा भी का मान आपका आ जाएगा एक बटा टू। गौर से समझो क्या आ जाएगा, एक बटा टू आ जाएगा, नहीं स्क्वायर फेंकोगे तो वर्गमूल एक बटा टू आ जाएगा, यानी आपका उत्तर क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा। देखो लेंदी क्वेश्चन जरूर है, लेकिन हम जरूर आपसे कहेंगे कि एक बार अपने कॉपी पर इसको बनाने का प्रयास तो जरूर करिए, क्योंकि इससे यही क्वेश्चन नहीं बहुत क्वेश्चन आप सीखिएगा। क्वेश्चन नंबर देखते हैं नेक्स्ट, यानी कि अठारह, क्योंकि सर दर्द कर रहा होगा। एक एलिवेटर, ये भी बढ़िया क्वेश्चन है, जिसका वजन है छह सौ केजी, है ना। एलिवेटर मतलब कोई एक पिंड है, ये कोई एक पिंड है, मान लो यही एलिवेटर है, ठीक है। अब कहता है जिसका वजन 600 केजी है, इसका वजन लिखा हुआ है 600 केजी, 4.9 मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर के त्वरण से एक केबल द्वारा ऊपर की ओर इसको खींचा जा रहा है, यानी एक केबल के द्वारा इसको ऊपर की ओर ऐसे खींच रहा है, ठीक है, ऊपर की ओर इस प्रकार से खींच रहा है, ठीक है, माने ऊपर की ओर बल लग रहा है। तो केबल पर तनाव क्या होगा, तनाव को हम टी कह देते हैं, यही टी का मान आपसे पूछ रहा है। तो एक बात यहां मार्क करने वाली बात है कि अगर ये एलिवेटर, ये पिंड, ये वस्तु को तुम तार से केबल से ऊपर की ओर खींच रहे हो तो स्वाभाविक है नीचे की ओर भी एक बल कार्य कर रहा होगा बाहर, जो क्या, कौन बल होगा, एमजी होगा, नहीं क्या होगा ये एमजी होगा, नहीं एमजी होगा। अब ये ऊपर की ओर जा रहा है 4.9 मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर से, यानी कि तनाव केबल पर जो तनाव है वो कितना है, यही तो आपका प्रश्न है। तो तनाव कितना रहा होगा, तो ए वाला में से ये भार को घटा दो, टी माइनस एम जी, है ना, तो क्या निकल जाएगा इसका द्रव्यमान, इसका क्या निकल जाएगा, द्रव्यमान निकल जाएगा। यही बल तो कार्य कर रहा होगा यहाँ पे, परिणामी बल ही ना होगा। चलो अब अगर इसको इधर आप ले जाते हो तो T बराबर, T बराबर है ना, m दोनों में से कॉमन निकाल के हम लिख सकते हैं G plus A, G plus A नहीं, अब मान रख दो, हल कर दो और क्या, m का मान यहाँ पे दे रखा है छह सौ, द्रव्यमान 600 गुना का जी है, जी आप जानते हैं 9.8 होता है और प्लस ए, चूंकि लगभग मान है तो ये जी का मान, जी का मान 9.8 होता जरूर है, लेकिन हल करने में सुविधा हो इसलिए 10 लेना है ना ज्यादा बढ़िया रहता है, तो हम सीधा सीधी 10 ही लेते हैं, है ना, कैलकुलेशन आसान हो जाता है। कैलकुलेशन को आसान करने के लिए जी का मान 10 ले लेते हैं और ए का मान 4.9 हो गया। क्लियर। अब इसको और हल करोगे तो हो जाएगा 600 गुना 14.9। अब इसको गुना करिए तो एक जीरो एक जीरो, ठीक है, नौ शका चौवन के चार पाँच, नौ शका चौवन के चार बाकी पाँच, और छः चौ चौबीस और पाँच उनतीस के नौ बाकी दो छः और दो आठ, एक अंक के बाद दशमलव, इतना न्यूटन है ना। अब देखिए कि ऑप्शन में कौन है, 8940, 8940 यानी कि सी होगा, है ना, मात्रक न्यूटन होगा, है ना, ये क्योंकि एक प्रकार का बल है, ये तनाव जो होगा एक प्रकार का बल होगा, बल का मात्रक क्या होता है, न्यूटन होता है, ये ध्यान रहे। ठीक है दोस्त, बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 19 की ओर। कहता है एक अंतरिक्ष यात्री पृथ्वी तल की तुलना में चंद्र तल पर अधिक ऊंची छलांग लगा सकता है। क्यों? क्योंकि चंद्र तल पर गुरुत्वीय त्वरण है ना पृथ्वी का एक बटा छठा भाग होता है, नहीं तो इसका ऑप्शन कौन हो जाएगा? वह चंद्रमा पर भारहीन होता है, नहीं, चंद्रमा पर कोई वातावरण नहीं है, गलत। चंद्र तल पर गुरुत्वाकर्षण बल, ध्यान देना, चंद्र तल पर गुरुत्वाकर्षण बल पृथ्वी तल के तुलना में अल्पतम होता है, नहीं, कितना होता है, अल्पतम, यानी कि एक बटा छठा भाग होता है, इसी कारण वह ऊंची छलांग लगा लेता है चंद्रमा पर। बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 20 की ओर। ये रहा क्वेश्चन नंबर 20, कहता है चंद्रमा की सतह पर द्रव्यमान भार कम हो जाता है, है ना, ध्यान देना, द्रव्यमान कभी नहीं बदलता है, द्रव्यमान कभी नहीं बदलता है, ये ध्यान देना, द्रव्यमान चाहे चंद्रमा पर रहे या पृथ्वी पर रहे स्थिर ही रहेगा, द्रव्यमान नहीं बदलता। हाँ, भार बदलता है, गुरुत्वीय त्वरण पर डिपेंड भार करता है, क्योंकि भार बराबर होता है एम जी और जी का मान बदलते रहता है, इसी कारण भार बदलता है। बी, द्रव्यमान स्थिर रहता है, केवल भार कम हो जाता है, बिल्कुल सही, क्योंकि चंद्रमा पर है ना भार कम जाएगा, क्योंकि पृथ्वी के भार का एक बटा छठा भाग हो जाता है ना, अतः उत्तर आपका बी हो जाएगा। बीस का कौन उत्तर हो जाएगा भाई, तो बी हो जाएगा। उम्मीद करते हैं कि ये क्यूज आपको पसंद आया होगा, आज का 20 क्वेश्चन का क्यूज। दोस्त इसका पीडीएफ टेलीग्राम के लिंक डिस्क्रिप्शन में लगा हुआ है, उस पर हम डाल दिए हैं, वहां से इसका पीडीएफ जरूर प्राप्त कर लीजिएगा। एक बार पीडीएफ से भी आप पढ़ लीजिएगा ताकि 100% कंठस्थ याद हो जाए। ध्यान रहे ये सारे एग्जाम के लिए समान रूप से उपयोगी होगा। और अगर बढ़िया लगता है तो कमेंट्स, लाइक, शेयर जरूर करिएगा और जो नए हैं चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। तो दोस्त हमें दीजिए विदा, कल पुनः मिलते हैं इसके आगे का क्यूज लेकर। जब तक खुश रहिए, मगन रहिए। Okay, bye bye.